पूर्व केंद्रि मंत्री रगवंश पसाद सिंग के निधन पर पीम मोदी और सीम नितीश ने शोग जताया पिम मोदी ने श्रद्धांज्री देती है विकाँ प्रधान मंत्री जी से विनम्र निवेदन है कि वे अपने प्रेरक उद्बोधन से हमें अनुग्रहित करें कारकम के शुरुआत मैं मुझे एक दूखत खबर आपके साथ साज़ा करना है बिहार के दिग्जनेता स्रीमान रगुबर प्रसाद स्थी वे अब हमारे बीच नहीं रहे हैं मैं उनको नमन करता हूँ रगौंस बावो के जाने से बिहार और देश की राजनीती में सुन्य पैदा हुआ जमीन से जुड़ा व्यक्तित्व गरीबी को समझने माला व्यक्तित्व पूरा जीवन विहार के संगर्ष में बिताया जिस विचारधारा में वो पले बड़े जीवन भर उसको जीने का उन्होंने प्रयास किया मैं जब भारती जन्रता पार्टी के संगठन के कारकरता के रूप में काम करता था उस काल से मेरा उनका निकट परिचर रहा अनेक टीवी डिबेट में काफी बाद विवात संगर्ष करते रहते थे हम लोग बाद में वो केंद्रिय मंत्री मंदल में थे यूपी एक में मैं गुजरात के मुख्यमंत्री के इनाते भी उनके साथ लगाता और संपर्ग में रहता था विकास के कामों को ले करके और पिछले तीन चार दिन से वे चर्चा में भी थे उनके स्वास्थलाब के लिए मैं स्वयम भी चिंता करता था लगाता और जानकारिया लेता रहता था और मुझे लगता था कि बहुत ही जल ठीक होकर के वो वापिस बिहार के सेवा में लग जाएंगे लेकि उनके भीतर एक मन्थन भी चल रहा था जिन आदर्शों को ले करके चले थे जिन के साथ चले थे उनके साथ चलना अब उनके लिए संभव नहीं रहा था और मन पुरी तरह उस जद्दो जहायज मा था और तीन-चार दिन पहले उन्होंने अपनी भावना को चिठी लिकर के प्रगट भी कर दिया लेकिन साथ साथ भीतर अपने एक शेत्र के विकास की भी उतनी ही चिन्ता थी तो उन्होंने विहार के मुख्यमंत्रीजी को अपनी एक विकास के कामों के सुची भेज दी मैं नितिश जी से जुरूर आग्रह करूंगा कि रगवंस प्रशाज जी ने अपनी आखरी चिठी में जो भावनाय प्रगट की है उसको परिपूर्ण करने के लिए आप और हम मिलकर के पुरा प्रयास करें क्योंकि पूरी तरह विकास की ही बाते उन्होंने लिखी थी उसको जुरूर करें मैं फिर एक बार आज कारकम के प्रारम में ही स्रिमान रगवंस प्रशाज जी से आधर पुर्वक सर्धान्जली देता हूं उनको नमन करता हूं रगवंश बावु के निधन से बिहार और देश की शून ने पैदा हुआ है गरीबी को समझने वाले और जमीन से जुड़े शक्त से रगवंश पताब सिंग बीजबी के संगठिन में था तो रगवंश जी से लगतार परेचे रहा टीवी डिबेट में हमारा बीच वाद बिवाद चलता था उन्होंने से मितीर से रगवंश बावु के सपनों को पूरा करने को कहा था आगे सुनिए क्या कह रहे हैं पेम मोदी पेम मोदी ने कहा कि गुज्रात का मुख्यमंतरी होने के नाते विकास कार्यों को लेकर उनकी संपर्क में लगतार रहता था उनकी स् चलना अब उनके लिए संभव नहीं था उनका मन जदो जहेद में था रगवंश बावू की निधन पर पीम मोधी के साथ सेम नितीश ने भी शोग जताया अज जब आजी कारिकरम की सुलवात थे उसके कुछी समय पहले हमारे बिहार के एक बड़े सुविख्यात निता रगवंश बावू थे रगवंश प्रसाद सिंग जी एमस में भरती थे उनके निधन की भी जानकारी मिल ली इसके प्रती भी हम लोग अपना असोक प्रकट करत पूर्वकेंद्र मंत्री वर बिहार की प्रक्ष्यात समाजवादी नेता डॉर्टर रगवंश प्रसाद सिंग का अंतिम संस्कार पूरे राजकिये सम्मान के साथ किया जाएगा उनकी निधन पर बिहार के मुक्य मंत्री नितीश कुमार ने भी गहरी शोक समवेदना व्यक लोग अपना असोग प्रकट करते हैं नितीश कुमार ने अपने शोक संदेश में कहा है कि रगवंश प्रसाद सिंग एक प्रक्ष्यात समाजवादी नेता थे विस्वर्गे करपूरी ठाकुर के मंत्री मंदल में क्याबिनेट मंत्री रहे साथी उन्होंने चार बार वैशाली से लोग सभा का प्रतिनिधित्व किया केंद्र ग्रामीर विकास मंत्री के रूप में उनका कारकाल अत्यन्त सरहानी रहा निदीश कुमार ने अपने शोक संदीश में लिखा है कि रगवंज बाबू जमीन से जोड़े राजनीता थे उनकी निधन से मुझे व्यक्तिगत रूप से दुख पहुचा है सियम ने उनकी निधन को राजनीतिक समाजिक शिक्षा और समाजवाद के छेतर के लिए अपूरणी एक शती बताया है इससे पहले निदीश कुमानी रगवंज बाबो की निधन के बाद उनके सुपुत्र सत्यप्रकाश सिंग से फोन पर बात कर सांत वना दी सियम ने अपने अधिकारियों को वादिश दिया है कि उनके परिजनों से संपर करने के बाद उनके पार्टिव शरीर को इच्छा क्यान रूप पटना लाने की वेवस्ता करें साथी पूरे प्रोचोकॉल के साथ उनका अंतिम संसकार किया जाए सियम ने दुख की गड़ी में उनके परिजनों से धहरे धारन करने और शक्ति पतान करने की ईश्वर से प्रातना की है मालूम हो कि रवेवार को बिहार के दिगजनेता रगुवंश प्रसाथ सिंग का जिली इस थे टेम्स में रवेवार की दो पहरन दहन हो गया था परिवार में मिली जानकारी के मताबिक उनका अंतिम संस्कार वेशाली जिला इस थित पैत्रिक गाउं में किया जाएगा